दोस्तों, जैसा कि थंबनेल में आप देख ही चुके हैं, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि आप बहुत ही स्टाइलिश Bee Font को कैसे यूज कर सकते हैं, कैसे उसे अपने टेक्स्ट में डिजाइन कर सकते हैं pixellab की मदद से। इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आप अपने pixellab एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे, जैसा कि मेरा ओपन पहले से है। अब यहाँ पे आपको वो टेक्स्ट लिखना है जिसे आपको डिजाइन करना है। मैं यहाँ पे ज़्यादा समय ना लेते हुए केवल एक ही कोई भी टेक्स्ट ले लेता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे एक कैपिटल ए ले लेता हूँ। यहाँ से लेने के बाद दोस्तों यहाँ ओके कर लेंगे और ओके करने के बाद इसका साइज हम कुछ बढ़ा देते हैं। यहाँ पे मैंने इसका कुछ साइज बढ़ा दिया। साइज बढ़ाने के बाद आपको अब नीचे से ये सेकंड नंबर वाले ऑप्शन में चले जाना है। सेकंड नंबर वाले ऑप्शन में जाने के बाद इसको स्लाइड करते हुए आपको नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद यहाँ पे आपको एक फ़ॉन्ट का ऑप्शन मिलेगा। इस फ़ॉन्ट के ऑप्शन को आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपको इस ए के फ़ॉन्ट को कोई अच्छा सा फ़ॉन्ट देना है। मैं यहाँ माई फ़ॉन्ट में चले जाता हूँ और यहाँ से मैं इसे एक फ़ॉन्ट दे देता हूँ। जैसे मैं यहाँ से एक फ़ॉन्ट दे देता हूँ यहाँ पे। अब आप देखिए यहाँ पे दोस्तों थोड़ा सा हमारा ये फ़ॉन्ट जो है कट रहा है, यहाँ पे कट रहा है, यहाँ पे भी कुछ कट रहा है। तो जब भी ऐसा कोई भी आपका टेक्स्ट कटे तो उसके लिए आपको क्या करना चाहिए, यहाँ पे स्टार्टिंग पॉइंट में इसके यहाँ पे आप स्टार्टिंग पॉइंट में चले जाएंगे और यहाँ पे स्पेस दे देंगे और यहाँ पे लास्ट में भी दो स्पेस दे देंगे और उसके बाद आप ओके करेंगे तो देखिए आपका ये फुल इमेज बन करके तैयार हो जाएगा। इतना होने के बाद अब आपको करना क्या है कि इसका साइज हम थोड़ा सा छोटा कर देते हैं यहाँ पे और इसे हम ऐसे नीचे कर देते हैं। यहाँ पे हो जाने के बाद आप चाहे तो इसके बैकग्राउंड का कलर भी आप चेंज कर सकते हैं। उसको चेंज करने के लिए नीचे से आप चौथे नंबर वाले ऑप्शन में जाएंगे और यहाँ से कलर वाले ऑप्शन में जाएंगे और कोई भी आप कलर यहाँ से सिंपली दे सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे ब्लैक कलर दे देता हूँ और अगर आपका ये टेक्स्ट हो चुका है तो इससे इसके लेयर को आप लॉक कर देंगे तो इससे आप डिस्टर्ब नहीं हो पाएंगे। नहीं तो होता क्या है दोस्तों कि दूसरा टेक्स्ट लिखने पर ये हिल हिल जाता है तो फिर हमारा अच्छे से एडिटिंग नहीं हो पाता है। तो इसके लिए आप ये बीच वाले ऑप्शन, लेयर वाले ऑप्शन में जाएंगे और जाने के बाद यहाँ पर सिंपली देखिए एक लॉक का ऑप्शन यहाँ दिख रहा होगा, इसे लॉक कर देंगे तो अब कितना भी इसे आप टच करेंगे ये हिलेगा नहीं, कितना भी आप टच कर दीजिए नहीं हिलेगा। इसके बाद अब आपको इसमें बी का फॉन्ट कैसे मिलेगा, यहाँ पे सिंपली प्लस वाले आइकन में चले जाना है। प्लस वाले आइकन में जाने के बाद टेक्स्ट वाले ऑप्शन को क्लिक करेंगे और इसके बाद यहाँ से आपको लिखना क्या है ये सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। यहाँ पर हम लिखते हैं स्मॉल ई। स्मॉल ई लिखने के बाद आप डन कर दीजिए और डन करने के बाद ओके, ओके करने के बाद थोड़ा सा इसका साइज हम बढ़ा देते हैं।
साइज बढ़ाने के बाद आपको सिंपली ये सेकंड नंबर, नीचे से सेकंड नंबर वाले ऑप्शन में चले जाना है, फॉन्ट वाले ऑप्शन में। फॉन्ट वाले ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ पे देखेंगे फॉन्ट, यहाँ, यहाँ पे फॉन्ट वाले ऑप्शन में जाने के बाद माई फॉन्ट, और ये फॉन्ट हम आपको अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ से आपको ये फॉन्ट बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। जैसे ही आप इस फॉन्ट को क्लिक करेंगे, देखिए आपका ये बी का फॉन्ट बन के तैयार हो गया। अब आप इसे चाहे तो अपने हिसाब से बहुत ही अच्छे से डिज़ाइन कर सकते हैं। जैसे मैं इसको स्टार्टिंग में लगा देता हूँ यहाँ पे। अब ये देखिए काफ़ी खूबसूरत सा हमारा ये टेक्स्ट दिख रहा है। दोस्तों इस फॉन्ट के मदद से आप भी बहुत अच्छे अच्छे स्टाइलिश टेक्स्ट को लिख सकते हैं और अपने एडिटिंग में और अच्छा कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा, और पसंद आया और आपको ये फॉन्ट से मदद हुआ तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you.